Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. आज हम मौजूद हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन के साथ, जिसमें हमने जो सत्ता का वैकल्पिक केंद्र किया था उसके एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी किए थे, एमसीक्यूज भी किए थे। आज मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज लेकर आया हूं। जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज शुरू भी हुआ है, उसमें सत्ता के वैकल्पिक केंद्र सब्जेक्ट से या चैप्टर से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, जो छोटे दीर्घ, जो बड़े दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, वन लाइनर्स क्वेश्चंस हैं, जिससे आपके पूरे चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन होगा, वो चैप्टर, वो पोर्शन पूरा आज हम देखेंगे। उससे पहले स्टूडेंट्स, Magnet Brains Hindi कक्षा 6 से 12वीं तक आपके लिए लेके आया है बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा सभी विषयों के सभी चैप्टर्स के लिए। यानी हिंदी माध्यम में आप किसी भी स्टेट बोर्ड या CBSE बोर्ड से पढ़ रहे हो या एनसीईआरटी सिलेबस को फॉलो कर रहे हो, आपके लिए सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स बिल्कुल निःशुल्क प्रोवाइड किया जा रहा है Magnet Brains Hindi के इन टीचर्स की टीम के द्वारा। तो आप जुड़ जाइए, ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात, किसी भी चैप्टर को पढ़ने के बाद, एक या दो चैप्टर्स के कंप्लीशन के बाद आपको कोई पैकेज नहीं खरीदना है, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। तो ये टीचर्स की टीम आपको सभी चैप्टर्स, सभी जो सब्जेक्ट हैं उनका निःशुल्क स्टडी करवाएगी हिंदी माध्यम में 6 से 12 तक के सभी स्टूडेंट्स को। तो बिल्कुल आप Magnet Brains Hindi के साथ जुड़ के अपनी पढ़ाई निःशुल्क तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। तो आज सत्ता के वैकल्पिक केंद्र से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। जो अल्टरनेट सेंटर्स ऑफ पावर उभरे थे पूरी दुनिया में, इससे संबंधित जो प्रश्न है, इससे संबंधित जो विभिन्न तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिलेंगे, जो इंपॉर्टेंट है आपकी पढ़ाई के लिए, ये सारी चीजें हम आज के इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, अब ये ध्यान देने की बात है कि शीत युद्ध चल रहा था और शीत युद्ध के बाद जो दो धड़े थे, शीत युद्ध के समय से उसके बाद भी अमेरिका और इसके अलावा सोवियत संघ, उस समय भी और सोवियत संघ के विघटन के बाद जो और कुछ ऐसे पावर सेंटर्स दुनिया में उभरे थे जिनकी बात हो रही थी, आसियान या चीन की अर्थव्यवस्था का उभरना, इस तरह के जो मुद्दे थे वो किस तरह से एक नया पावर सेंटर पूरी दुनिया में स्थापित कर रहे थे, ये सारी चीजें हमने इस चैप्टर में देखी थी। इसी से संबंधित कुछ क्वेश्चन करते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि आसियान वे या आसियान शैली क्या है। तो आसियान के सदस्य देशों की जीवन शैली, ये नहीं, जीवन शैली की यहां बात नहीं थी। अच्छा, आसियान के ग्रुप मेंबर 10 हैं टोटल, ध्यान रखिएगा, 1967 स्टैब्लिश हुआ था, ठीक है ना, इस तरह से रिवीजन करते रहना है। आसियान सदस्यों के अनौपचारिक और सहयोगपूर्ण कामकाज की शैली को कहा जाता है। देखते हैं, आसियान सदस्यों की रक्षा नीति है नहीं, आसियान सदस्य देशों को जोड़ने वाली सड़क है नहीं। आसियान वे का मतलब होता है, ख इसका सही जवाब हो जाएगा, आसियान सदस्यों के अनौपचारिक यानी कि इनफॉर्मल, ठीक है, अनौपचारिक सहयोगपूर्ण कामकाज की शैली, जो उनके काम करने का तरीका है, जो मिलजुल कर अपनी बात को रखने का तरीका है, जो आसियान के 10 सदस्य देशों का, इसको हम आसियान वे कहते हैं। ठीक है, और आसियान का हेडक्वार्टर कहां है, कमेंट सेक्शन में बताइए, मैंने कई बार आपको बताया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
इनमें से किस देश ने खुले द्वार की नीति अपनाई? अब देखिए, आपको यह पता है कि इसमें से एक ऐसा देश है जो लगभग भारत के साथ ही आजाद हुआ, लेकिन माओ काल के समय उसने एक बंद अर्थव्यवस्था को फॉलो किया। जैसे हम समाजवाद कर रहे थे और मिश्रित अर्थव्यवस्था थे, वैसे वो कंप्लीटली बंद अर्थव्यवस्था को फॉलो कर रहा था और उसने कम्यून सिस्टम अपने यहां लागू किया। ग्रेट लीप फॉरवर्ड सिस्टम मैंने बताया था, जरूर आप वीडियोस में जाकर देखिए, समझिए। और उत्तर माओ काल में, यानी माओ काल के बाद उसने अपनी जो पूरी अर्थव्यवस्था थी उसको ढीलापन किया, उसको ओपन किया, मिश्रित अर्थव्यवस्था की तरफ आगे बढ़ा और उसने अपने आर्थिक सुधारों से बहुत तेजी से प्रगति किया। और वो देश कोई और नहीं बल्कि कौन था? चीन था। तो चीन ने इसमें से खुले द्वार की नीति अपनाई और जब भारत 1990 आते आते उसने अपने खुले द्वार की नीति अपनाई, तब तक ये भारत से बहुत आगे की अर्थव्यवस्था बन चुका था। ये सारा कंपैरिजन भी हमने सत्ता के वैकल्पिक केंद्र वाले चैप्टर में डिटेल में किया है, जो वन शॉट में भी किया है, जरूर आप उस चैप्टर से इसको समझिए, ठीक है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। यूरोपीय आर्थिक समुदाय की प्रारंभिक सदस्य संख्या कितनी थी? देखिए यूरोपियन इकोनॉमिक बहुत महत्वपूर्ण है ये, European economic council community, basically community, ठीक है, 1957 के आसपास ये बन गई थी। और इसने क्या किया, इसने सबसे पहले ये प्रयास किया। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद एक ऐसी कंडीशन आई थी कि यूरोपीय देश कमजोर हो गए थे, तो इसने ये प्रयास किया कि यूरोपीय देशों को फिर से समेटा जाए, खड़ा किया जाए। और शुरू में इसके कितने छह सदस्य थे, बाद में इसी की भूमिका ने यूरोपीय संघ को स्थापना करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसको आप ध्यान रखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको जानने ही चाहिए। यूरोपीय आर्थिक समुदाय का प्रथम लक्ष्य क्या था? यूरोप को आर्थिक शक्ति बनाना, यूरोप को मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाना, यूरोप में साझा बाजार स्थापित करना, यूरोपीय संघ की स्थापना करना। ये करेक्ट है, है ना। इसका हमेशा बाकी चीजें तो थी, पर मेन ये था कि एक यूरोपीय यूनियन बनाया जाए, यूरोपीय देशों का एक संघ बनाया जाए जो एक कलेक्टिव मुद्दे पर बात कर सके। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? घ हो जाएगा, यूरोपीय संघ की स्थापना करना, ठीक है। अब देखिए कुछ फिलअप्स हैं। तो यूरोपीय आर्थिक समुदाय का लक्ष्य क्या था? यूरोपीय देशों का बाजार की स्थापना और उसके साथ साथ यूरोपीय देश, यूरोपीय संघ को भी स्थापित करना, ठीक है। तो यहां पर आप बाजार की स्थापना भी कह सकते हैं, लेकिन प्रथम लक्ष्य वहां पूछा था, इसलिए वहां पर आ, आ, क्या था, यूरोपीय संघ की स्थापना थी। तो साझा बाजार भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। पिछले क्वेश्चन में प्रथम लक्ष्य था, तो इसमें क्या था, साझा बाजार, कि सबके लिए एक फ्री मार्केट हो। उसके बाद यूरोपीय संघ की स्थापना का श्रेय संधि को जाता है। कौन सी संधि? तो ये रोम की संधि तो जी थी, ये साझा बाजार वाली थी। इसके बाद मास्ट्रिच की संधि हुई, मास्ट्रिच की संधि, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे। ये मास्ट्रिच को जो उन्नीस सौ बानवे की संधि थी, जब यहां पर एक संयुक्त मुद्रा या कॉमन मुद्रा चलाया गया, ठीक है ना, यूरो, और ये माना गया कि अब यूरोपीय संघ के लिए एक कॉमन मुद्रा ये चलेगी, तभी यूरोपीय संघ की नींव मान ली जाती है या उसको उसकी स्थापना मान ली जाती है।
यूरोपीय संघ सन में स्थापित किया गया, ठीक है। तो यूरोपीय संघ जो था, यूरोपीय यूनियन जो था, ये स्थापित कब किया गया है? तो ये जब उन्नीस सौ बानवे की मास्ट्रिच की संधि हुई तब इसको क्या किया गया, विधिवत रूप से स्थापित किया गया, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे की मास्ट्रिच की संधि। यूरोपीय संघ की एकीकृत मुद्रा को क्या कहते हैं? तो इस एकीकृत मुद्रा को कहते हैं यूरो, ठीक है। तो यूरोपीय आर्थिक समुदाय का साझा बाजार की स्थापना, यूरोपीय संघ की स्थापना का श्रेय मास्ट्रिच की संधि, और यूरोपीय संघ सन उन्नीस सौ बानवे में स्थापित हुआ। मास्ट्रिच की संधि के बाद यूरोपीय संघ की एकीकृत मुद्रा को यूरो के नाम से पुकारा जाता है। तो ये महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चन है जो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, आसियान संगठन मूलतः क्या है? एक क्षेत्रीय संगठन है, यानी एक रीजनल संगठन है, ठीक है, क्षेत्रीय संगठन, ये एक एक रीजनल संगठन है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्षेत्रीय संगठन। आसियान संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ सड़सठ, 1967 में इसकी स्थापना हुई। और उन्नीस सौ सड़सठ के स्थापना में दस, पहले शुरू में पांच देश थे, बाद में पांच और मिलकर दस देश हो गए। आसियान संगठन में कुल कितने मेंबर्स हैं? तो कुल दस राष्ट्र शामिल हैं। आसियान संगठन में भारत को किसका दर्जा प्राप्त है? तो पूर्ण पूर्ण संवाद, ठीक है ना, हम उसके एक तरह से डायलॉग पार्टनर्स हैं, मेंबर्स नहीं है, हमेशा ध्यान रखिएगा, सहभागी राष्ट्र, यानी हम आसियान के मेंबर नहीं है, हमेशा ध्यान रखिएगा, इंडिया सार्क का मेंबर है, लेकिन हमें पूर्ण संवाद सहभागी राष्ट्र यानी कि कंप्लीट डायलॉग पार्टनर माना गया है। डायलॉग पार्टनर कई सारे ऐसे देश हैं जो आसियान के हैं, उसमें भारत भी सदस्य है, ठीक है। यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना पर विचार छह राष्ट्रों ने किया था, क्या यह सत्य है या असत्य है? देखते हैं। यूरोपीय संघ की आज कुल सदस्य संख्या 27 है, सत्य है या असत्य है? देखते हैं। रोम संधि से यूरोपीय आर्थिक समुदाय का गठन संभव हुआ था, ट्रू है या फॉल्स है? सत्य सत्य बताना है। यूरोपीय संघ की मुद्रा को येन मुद्रा कहा जाता है, यह तो बिल्कुल गलत है क्योंकि यूरो मुद्रा कहा जाता है। रोम संधि से यूरोपीय आर्थिक समुदाय का गठन हुआ, यह सही मालूम पड़ रहा है। यूरोपीय संघ की सदस्य 27 है, ये बिल्कुल ठीक है। पहले इसमें क्या थी, 28 थी, ठीक है ना, पहले 28 मेंबर्स थे, लेकिन ग्रेट ब्रिटेन जो है या इंग्लैंड जो है वो 2019 में बाहर हो चुका है, तो 27 मेंबर्स हैं। और छह राष्ट्रों ने यूरोपीय आर्थिक समुदाय यानी यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी की स्थापना पर विचार किया था। तो आइए अब इन सब के आंसर्स देखते हैं। तो आंसर ये है बिल्कुल ठीक है, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना ये सत्य स्टेटमेंट है, 27 मेंबर है ये भी सत्य है, और रोम की संधि से यूरोपीय आर्थिक समुदाय का संगठन का संभव हुआ सत्य है, और यूरोपीय संघ की मुद्रा येन है ये गलत, येन तो ये चीन से संबंधित है, ठीक है ना, बाकी ये इसको यूरो कहा जाता है, यूरोपीय संघ की जो मुद्रा है उसको यूरो कहा जाता है। सोवियत संघ जिसकी चर्चा हम अभी कर रहे थे उसकी मुद्रा उस समय थी रूबल, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा, रूस की जो संबंधित है तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। येन चाइना की है, रेनमिनबी भी कहते हैं उसको। चलिए, तो ये महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चन थे सत्य सत्य कथन, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। शासकीय स्तर पर भारतीय दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से यूरोपीय संघ से जुड़ा, देखते हैं भारत जो है तो उन्नीस सौ बानवे से जुड़ा शासकीय स्तर पर, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर, मतलब जुड़ा मतलब मेंबर नहीं यूरोपीय संघ का, उसके साथ उसका आ, उसका सरोकार या उसका रिश्ता। आसियान दस देशों का क्षेत्रीय संगठन है, ये तो सत्य में मालूम पड़ता है। आसियान का पूरा नाम दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ है, देखते हैं। भारत आसियान संगठन एकमात्र पूर्ण संवाद सहभागी सदस्य है, ये भी बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है। भारत उसका मेंबर नहीं है, केवल पूर्ण संवाद सहभागी राष्ट्र सदस्य है। तो शासकीय स्तर पर भारतीय दिसंबर उन्नीस सौ बावन से यूरोपीय संघ से जुड़ा, बिल्कुल असत्य है, बहुत बाद में उससे पार्टनरशिप हुई। आसियान दस देशों का क्षेत्रीय संगठन, ये तो सत्य स्टेटमेंट है। आसियान का पूरा नाम दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र है, ठीक है, association of South East Asian nation ASEAN को कहते हैं। इसको इंग्लिश में भी आप ध्यान रखिएगा क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है कि सत्ता के वैकल्पिक केंद्र में आसियान की और सार्क की प्रमुखता है, तो इसको बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है। एसोसिएशन ऑफ, जितनी बार आप रिवाइज करेंगे उतनी बार तैयारी होगी। Association of South East Asian Nations, Asian Nations, ten members, 1967 में बना था, हेडक्वार्टर जकार्ता, ठीक है, इंडोनेशिया। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण आपके सामने स्टेटमेंट थे, क्वेश्चंस थे जिनको आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की सदस्य संख्या कितनी थी शुरू में? छह मेंबर्स थे, रोम की संधि के बाद हुए थे। यूरोपीय आर्थिक समुदाय का प्रमुख लक्ष्य क्या था? यूरोपीय संघ की स्थापना करना। अभी हमने पढ़ा था ना, सबसे प्रथम लक्ष्य यूरोपीय संघ की स्थापना था। इसका एक और ये था कि भाई जो साझा बाजार है, कॉमन बाजार बनाया जाए, कॉमन मार्केट बनाया जाए यूरोप के लिए, ये भी था। प्रथम भारत यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन कहां हुआ? लिस्बन में हुआ। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, न सिर्फ आपके 12th क्लास के लिए बल्कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के पर्पज से भी ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, यूरोपीय संघ के संसद में कितने सदस्य होते हैं? तो सात सौ इक्यावन। इन्होंने अपनी एक पार्ल, अभी आगे लास्ट में क्वेश्चन एक ऐसा आएगा जब यूरोपीय संघ के पूरे स्ट्रक्चर की बात करेंगे, उसमें पार्लियामेंट भी है, आर्थिक समुदाय है, उसमें एक न्यायालय है, सब कुछ है, उसकी चर्चा करेंगे। तो उनका जो पार्लियामेंट है उसमें सेवन फिफ्टी वन मेंबर्स है, ठीक है। यूरोपीय संघ की स्थापना का श्रेय किस संधि को जाता है? तो रोम की संधि से इसलिए कह रहे हैं कि ईईसी, ठीक है ना, यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी, ये संधि एक बनी थी, इस संधि के बाद बना था। और मेन इसकी स्थापना हुई जब ये मास्ट्रिच की संधि आ गया। दोनों संधियों के आप ध्यान रखेंगे ना, जब मास्ट्रिच की संधि आई तो उसके बाद जब एक यूरो बनाएगा तो यूरो के बाद क्या हुआ, फिर ये यूरोपियन संघ जो है प्रमुख रूप से स्थापित हुआ। तो दोनों संधियां बहुत ही इक्वली इंपॉर्टेंट है। यूरोपीय संघ की मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? यूरो, इंपॉर्टेंट है, अभी हमने बताया, इसी मास्ट्रिच की संधि के बाद ये चीज निकलकर आई थी, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे आप।
आसियान संगठन की स्थापना कब हुई? सन उन्नीस सौ सड़सठ, 1967 में। और देखिए इसे सत्ता का वैकल्पिक केंद्र किस क्यों माना गया? क्योंकि 1967 के आसपास 62 में क्यूबा मिसाइल संकट वाला भी आपने देखा था, तो शीत युद्ध भी अपने चरण सीमा पर चल रहा था। उसी बीच इस तरह के संगठन का बनना एक तीसरे गुट की बात थी जो कि एक, एक अदर पावर सेंटर बनकर दुनिया में उभर रहा था, इसलिए इसकी प्रमुखता से चर्चा होती है। अब देखिए यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई? 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। एक उन्नीस सौ तिरानवे मास्ट्रिच की संधि उन्नीस सौ बानवे में हुई है, ये उन्नीस सौ तिरानवे। आसियान संघ, आसियान संगठन में कुल कितने राष्ट्र सम्मिलित हैं? दस, टेन मेंबर्स इसमें शामिल है, ठीक है। चलिए, किस शहर में यूरो मुद्रा प्रणाली लागू करने का निर्णय किया गया? बेलग्रेड शहर में, ठीक है। बेलग्रेड बहुत महत्वपूर्ण शहर है, आपको आपके कई बार इसकी चर्चा हुई थी। नाटो वाला जो आ, केस था उसमें भी बेलग्रेड की बहुत बात हुई थी, नैम वाले नॉन अलाइन मूवमेंट वाले में भी। वर्तमान में यूरोपीय संघ में कितने सदस्य हैं? तो देखिए 28 सदस्य थे, अब 28 सदस्य सही जवाब था, लेकिन क्योंकि अब ब्रिटेन इसमें से अलग हो चुका है, इसमें से ब्रिटेन या इंग्लैंड ने क्या किया, 2019 में सदस्यता त्याग दी, ठीक है, सदस्यता त्याग दी, इसलिए अब आप इसको 27 देश मान के चलिए। जानबूझ के 28 वर्ड आपके सामने लाया गया है ताकि इस चीज को कंफर्म आप समझ लें। 27 देश अब इस, इसका आप मान के चलेंगे कि 27 देश अब इसके मेंबर हैं, ब्रिटेन इससे निकल चुका है, तो इसको 28 से आप 27 भी कह सकते हैं, ठीक है, 27 ही कहिए बल्कि कि 27 मेंबर इसके सदस्य हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। 28 बिल्कुल सही था, लेकिन क्योंकि ब्रिटेन ने भी सदस्यता छोड़ दी है इसलिए आप सत्ताईस देश मान के चलेंगे। किस प्रश्न को लेकर चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया था? सीमा विवाद को लेकर चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया था। वन लाइनर्स है, वो सीमा विवाद अक्साई चीन से संबंधित था, कुछ तिब्बत वाला एरिया का मामला था, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दलाई लामा का भी मुद्दा था, उसको हमने डिटेल में देखा भी था, आगे भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो हाँ, किस भारतीय विदेश मंत्री ने चीन यात्रा बीच में ही स्थगित कर दी थी? तो श्री अटल बिहारी वाजपेयी जो विदेश मंत्री थे, ठीक है, इन्होंने भारतीय ये मोरारजी देसाई की सरकार बनी थी, जनता पार्टी दल की जब सरकार चल रही थी तो विदेश मंत्री बने थे, इन्होंने बीच में ही स्थगित कर दी थी। किस प्रधानमंत्री के काल में आर्थिक व्यापार में वृद्धि हुई? डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो ठीक है, डॉक्टर मनमोहन सिंह जब प्रधानमंत्री बने तो ये खास करके चीन के संदर्भ में बात हो रही है, तो आर्थिक व्यापार जो है ये तेजी से बढ़ा और यूपीए वन की जो सरकार बनी थी 2004 के बाद उसमें यह देखा गया। सन 2010 में चीनी प्रधानमंत्री की भारत यात्रा का मुख्य उद्देश्य क्या था? आर्थिक संबंधों को मजबूत बनाना। तो चीन के प्रधानमंत्री भारत की यात्रा पर आए थे और उनका उद्देश्य यह था कि इंडिया और चाइना के जो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं उसको और मजबूत किया जाए। भारत चीन विश्व युद्ध, भारत चीन युद्ध कब हुआ? तो भारत चीन का जो युद्ध हुआ वो हुआ उन्नीस सौ बासठ में, 1960 में, केवल युद्ध है, ठीक है ना। भारत चीन युद्ध कब हुआ? 1962 में। चलिए आगे देखते हैं।
यूरोपीय आर्थिक समुदाय या यूरोपीय संघ का गठन कब हुआ? अब देखिए, यूरोपीय आर्थिक समुदाय और यूरोपीय संघ का गठन 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन, और ये जो है ये यूरोपीय आर्थिक समुदाय है। यूरोपीय संघ तो पूरी तरह बन के आया उन्नीस सौ तिरानवे में, लेकिन क्योंकि उसकी भूमिका यूरोपीय आर्थिक संगठन की थी, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की थी, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन इसको आप मान के चलेंगे। ठीक है, ये केवल ईईसी की बात करी जा रही है, ध्यान रखिएगा। ईसी। सीटो का पूरा नाम लिखिए, इसकी स्थापना कब हुई? सीटो का पूरा नाम है दक्षिण पूर्व एशियाई संधि, साउथ ईस्ट एशियन ट्रीटी। ये किसके नाम पे थी? किस, जैसे नाटो बना था, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसी तरह सीटो बनाया गया। भारत आसियान समझौता कब और कहां हुआ? भारत आसियान समझौता 30 नवंबर 2004 को वियतनाम के लाओस शहर में हुआ। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिएगा। भारत चीन के बीच वर्तमान विवाद के कोई दो मुद्दे लिखिए। तो दो मुद्दे बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो ब्रह्मपुत्र नदी के पानी को लेकर अक्सर माना जाता है कि ब्रह्मपुत्र नदी के पानी को चीन रोकने की कोशिश करता है, भारत उस पर ज्यादा क्लेम करता है। ठीक है, और नामचा बरवा वाला जो इलाका है वो आप ज्योग्राफी में देखेंगे तो डिटेल में आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो ये एक तो ब्रह्मपुत्र नदी के पानी को लेकर है, और पाकिस्तान को परमाणु हथियार बनाने में सहायता करना, ये हमेशा भारत चीन का रहा है। हालांकि अब कुछ और मुद्दे इसमें जुड़ गए हैं, जैसे परमाणु हथियार तो मान लीजिए उसने पा लिया, तो आप और मुद्दे लिख सकते हैं इसमें, जैसे अभी जो रिसेंट चल रहे हैं, जैसे भारत माफ करिए, जैसे जैसे एक मुद्दा आप लिख सकते हैं, भारत चीन, चीन पाकिस्तान के बीच, चीन पाकिस्तान के बीच सीपेक समझौता। ठीक है, ये इस समय एक बहुत ही बड़ा मुद्दा बना हुआ है भारत और चीन के बीच में तनाव का। सीपेक समझौता क्या है? China Pakistan, China Pakistan economic corridor. China Pakistan economic corridor जो है ये चीन और पाकिस्तान के बीच में क्या है, ये एक समझौता है जिसमें भारत का जो हिस्सा है, जो पीओके है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है, उस एरिया से एक सड़क चीन पाकिस्तान की तरफ ले जा रहा है। तो ये वर्तमान विवाद जुड़े हुए हैं। परमाणु हथियार का विवाद तो हमेशा से रहा है, लेकिन क्योंकि परमाणु हथियार संपन्न हो गया है तो और हथियारों को लेकर सपोर्ट करना, और अभी जो सीपेक है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, देखिए जितना आप करंट की चीजें डालेंगे उतना आंसर आपको अच्छा बनेगा। ये भी तनाव का एक कारण बना हुआ है।
नेक्स्ट देखते हैं, आसियान संगठन बनाने के उद्देश्य लिखिए। तो आसियान संगठन बनाने के उद्देश्य क्या है? सदस्य राष्ट्रों में राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आदि क्षेत्रों में परस्पर सहायता करना। यानी जो भी देश हैं वो अपने कल्चरल, इकोनॉमिक, सोशल इस तरह की चीजों में एक दूसरे का सपोर्ट करें। दक्षिण पूर्व एशिया में आर्थिक स्थायित्व के लिए प्रयास करना, हमेशा यह प्रयास करना कि जो दक्षिण पूर्व एशिया है, साउथ ईस्ट एशिया है, उसमें इकोनॉमिक एक स्टेबिलिटी बनी रहे, कोई देश इकोनॉमिक तौर से परेशान ना हो, खत्म ना हो। सामाजिक सहयोग से विभिन्न समस्याओं का शांतिपूर्ण हल निकालना। अब देखो देखो इसमें क्या था ना कि ये लोग सारे चाह रहे थे कि जो भी परेशानियां हम खुद मिलकर शामिल उसको सॉल्व करें, यानी अगर कोई समस्या आ भी रही है तो कोई बाहरी शक्ति आकर इंटरफेयर ना करे। और उस समय दुनिया में दो महाशक्तियां अपने आप पावर दिखाना चाह रही थी, दादागिरी दिखाना चाह रही थी, एक सोवियत संघ, दूसरा कौन, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो वो चाहते थे कि इसमें से किसी का इसमें वर्चस्व या प्रभाव दिखाई ना दे। तो ये तीन प्रमुख उद्देश्य जो है आसियान से संबंधित है। यूरोपीय आर्थिक समुदाय के दो उद्देश्य लिखिए। यूरोपीय आर्थिक समुदाय नहीं ईईसी, ठीक है ना, यहाँ ईईसी की बात की जा रही है। तो यूरोपीय आर्थिक समुदाय के दो उद्देश्य, उन सभी विवादों को समाप्त करना जिन्होंने यूरोप को विभाजित कर रखा है। ये देखिए ईईसी जो था, मैंने पहले ही बताया था कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोपीय देश जो थे वो बहुत कमजोर पड़ गए थे, और या तो सोवियत संघ उनको साम्यवाद के तरफ खींचना चाह रहा था या संयुक्त राज्य अमेरिका पूंजीवाद की तरफ। ये चाह रहे थे रिकलेक्ट होकर उठना। तो उनको यह था कि जो आपस में विवाद है उनको खत्म करिए और यूरोपीय प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए अनुकूल भूमिका निभाना, यह मुख्य रूप से इनका कारण था। दो उद्देश्य थे। और इसके लिए फिर उन्होंने यूरोपियन यूनियन बनाने की बात की, इसके लिए इन्होंने फिर कई तरह के साझा बाजार बनाने की बात की ताकि दोनों में सभी देशों एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट होकर सभी यूरोपीय देश मिलजुल के रह सकें। ठीक है, यह भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। फर्स्ट जनवरी 1958 स्थापना हुई, यह भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा, मास्ट्रिच की संधि के दो उपलब्धि बताइए। तो यूरोपीय संघ के सभी देशों के मध्य समान मुद्रा करेंसी का चलन स्वीकार किया गया। यूरोपीय केंद्रीय बैंक की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को हुई। तो दो ये इंपॉर्टेंट चीजें जो निकल कर आई वो ये आई कि एक तो करेंसी यूरो जो कॉमन करेंसी है वो इस संधि के बाद आ गई, और यूरोपीय केंद्रीय बैंक बनाने की बात आई जो स्थापित होते होते 1 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे तक हुई, यानी यूरोपियन सेंट्रल बैंक भी बनाने की बात की गई। तो ये भी इंपॉर्टेंट, दो मास्ट्रिच की संधि इंपॉर्टेंट है, इसके दो इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं योगदान रहे थे। यूरोपीय संघ भारत से क्यों घनिष्ठता बढ़ाना चाहता है? जाहिर सी बात है, पूरी दुनिया में अगर भारत से घनिष्ठता बढ़ाने की सबसे बड़ी अगर कोई वजह बनती है तो वो यहाँ का व्यापार बनता है, क्योंकि भारत एक बड़ा मार्केट है, तो व्यापार व्यवसाय है तो घनिष्ठता बढ़ाना चाहता है। और भारत ने भी कई बार जब जब भी अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश की, यानी जब भी ये कोशिश की है कि हम चीन या अमेरिका के प्रभाव से किनारे रहें, तो यूरोपीय संघ एक अच्छा मार्केट बनकर उभरा है, यूरोपीय संघ एक अच्छा विकल्प बनकर भारत के हमेशा उभरता रहा है। तो समा आप क्या देख सकते हैं कि व्यापार व्यवसाय हेतु घनिष्ठता बढ़ाना चाहता है यूरोपीय संघ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यूरोपीय संघ के न्यायालय के कार्य लिखिए। तो एक तो संधियों की सही व्याख्या करना, उनका एक काम है कि जो भी यूरोप के देशों के बीच में ट्रीटीज या संधियाँ हो रही हैं उसमें कोई कंफ्यूजन ना हो। अगर कोई उसमें कंफ्यूज हो रहा है या कोई इसमें विवाद होता है तो हम व्याख्या करेंगे कि क्या सही है क्या गलत है। दूसरा, सदस्य राष्ट्रों में उत्पन्न विवादों का समाधान करना। अगर दोनों यूरोपीय संघ के जितने भी सदस्य देश हैं इनमें कोई अगर विवाद आता है या किसी तरह की अगर कोई गड़बड़ी आती है तो उसका हम समाधान करेंगे। ठीक है, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। यूरोपीय संघ की संसद के कार्य लिखिए। अब इनका जो पार्लियामेंट है जिसमें सात सौ इक्यावन मेंबर्स हैं, इसके कार्य क्या क्या हैं? विधायी प्रस्ताव और बजट को स्वीकार करना। जो भी आ, कानून बनाने के लिए विधायी प्रस्ताव आते हैं या लेजिस्लेटिव जो प्रस्ताव लेकर आए जाते हैं उनको स्वीकार करेगी। समितियों की कार्य प्रगति प्रतिवेदन का निरीक्षण कर दिशा निर्देश देना। और ये देखती है कि जो भी समितियाँ बनाई गई हैं अलग अलग कारणों के लिए, अलग अलग कामों के लिए, उनके प्रस्तावों की विवेचना करने के बाद क्या करना है, समितियाँ ठीक से काम कर रही हैं कि नहीं, निरीक्षण करके दिशा निर्देश देना। तो ये एक, एक तरह से पूरे यूरोपीय देशों ने एक अपने लिए संसद बना रखा है जो इस तरह के काम करती है। ठीक है, यूरोपीय संघ का इस तरह पूरा स्ट्रक्चर आपके लिए बनाया जा रहा है जो इंपॉर्टेंट है, जिसको आपको समझना जरूरी है। अब देखिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न आता है कि भारत और चीन के बीच विवाद के मामलों की पहचान करें और बताएँ कि बृहत्तर के लिए इनसे कैसे निपटा जा सकता है, अपने सुझाव भी दीजिए। तो भारत चीन के विवाद से संबंधित है, इसमें पहला एक आता है सीमा विवाद। ठीक है, भारत चीन के बीच में क्या आ रहा है? पहला सीमा विवाद। सीमा विवाद हमेशा भारत चीन में विवाद का कारण बना रहा है। खास करके अगर आप अक्साई चीन के एरिया से देख लें, पीओके वाला स्थिति उठा के, उसके बाद कैलाश मानसरोवर वाली एक बात आती जो है जो, उसके अलावा आप नीचे आ जाइए तो तिब्बत वाला मामला, तिब्बत के बाद फिर अरुणाचल प्रदेश तक, हालिया स्थिति में तो अरुणाचल प्रदेश में ज्यादा टकराव दिखाई देता है। ठीक है, गलवान घाटी का नाम आपने सुना होगा, गलवान घाटी में अभी हाल में ही टकराव हुआ था भारत चीन के बीच में। चुंबी वैली एक इलाका है भूटान से लगा हुआ, जहाँ पर काफी जो है गतिरोध दिखाई देता है भारत और चीन के बीच में। ये सारे इलाके सीमा विवाद में आते हैं। चीन ने कुछ ऐसे नक्शे छापे जिनमें भारतीय भूभाग पर चीनी दावा किया गया। हमेशा नक्शा दिखाता है, बोलता है हमारे एरिया है। यहाँ से सर्वप्रथम दोनों देशों के मध्य सीमा विवाद उत्पन्न हुआ। अच्छा, भारत चीन के बीच में जो रेखा बनती है ना, उसको बोलते हैं मैकमोहन लाइन। मैकमोहन लाइन, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो यहाँ से सर्वप्रथम दोनों देशों के मध्य सीमा विवाद उत्पन्न हुआ। चीन ने पाकिस्तान के साथ संधि करके कश्मीर का कुछ भाग अपने अधीन कर लिया, जिसे तथाकथित पाकिस्तान द्वारा हथियाए गए कश्मीर का हिस्सा माना जाता है। चीन ने क्या किया, पहले खुद कब्जा किया और पाकिस्तान के साथ संधि करके उसको उस पर कब्जा दे दिया, तो वो पीओके का हिस्सा हो गया। तो ये एक बड़ा हुआ। चीन भारत का एक राज्य अरुणाचल प्रदेश पर भी दावा करता है, वो कहता है अरुणाचल प्रदेश में बहुत जमीन मेरी है। सन उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के समय चीन ने बहुत से भारतीय क्षेत्र पर अधिकार कर लिया, जिसे आज भी चीन अपने क्षेत्र में बताता है। कैलाश वाला जो और कई सारे एरियाज ऐसे हैं अक्साई चीन के जिसपे वो दावा कर लिया है। ठीक है, तो और सीमा विवाद में एक गलवान, दो तीन पॉइंट्स और आप जरूर ऐड करेंगे जो मैंने अलग से चाहे आपको बताने ताकि ध्यान रहे। एक गलवान घाटी का हाल मामला, हालिया मामला, गलवान घाटी, चुंबी वैली, ठीक है, ये दो चीजें आप जरूर ध्यान रखेंगे, गलवान घाटी, ठीक है, ये हालिया मामले रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मैकमोहन रेखा, अभी मैंने आपको बताया कि मैकमोहन रेखा भारत और चीन के सीमा निर्धारित करती है। इस रेखा को 1914 में भारत, चीन और तिब्बत ने मिलकर सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया। अच्छा देखिए एक बात और है, असली समस्या ये हुई ना कि जो तिब्बत है वो भारत के बगल में था, नेपाल के बगल में, फिर और भारत से भी सटा हुआ। अब क्या हुआ था कि तिब्बत पहले स्वायत्त देश था, बाद में चीन ने उस पर कब्जा किया। भारत ऐसा चाहता नहीं था, इसलिए भी चीन को जलन होती है। तो भारत, चीन, तिब्बत ने मिलकर मैकमोहन रेखा मानी थी। 1956 के बाद चीन ने इस सीमा रेखा पर अपनी आपत्ति प्रकट करना प्रारंभ कर दिया और यह सीमा रेखा दोनों देशों के मध्य विवाद का विषय बन गई। इसके जस्ट पहले पंचशील समझौता हुआ था, जिसमें दोनों राष्ट्रों में एक दूसरे पर अग्रेसन ना करना, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप ना करना, ये सब मामला किया था। लेकिन 1956 आते आते उन्होंने उस सीमा रेखा को मानने से इंकार कर दिया और जो मैकमोहन रेखा है उसको लेकर विवाद बढ़ने लगा। एक और बहुत बड़ा मुद्दा इसमें तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा का है। जब तिब्बत पर हमला कब्जा उन्होंने कर लिया तो जो वहां के धर्मगुरु थे दलाई लामा, वो भारत में आ गए और भारत ने उनको शरण दे दी। और चीन बस यहीं से चिटक गया ज्यादा। चीन कहता है कि भाई ये तिब्बत वाला और दलाई लामा का मामला हमारा मामला है, आंतरिक मामला है, तिब्बत मेरा इलाका है, आपने इसमें हस्तक्षेप क्यों किया है? और उसके बाद वो पंचशील के मुद्दे को हमेशा क्या करता है, मानने से इंकार कर दिया भाई आपने ही हमारा हिस्सा ले लिया, हमारा, आपने हमारे आंतरिक मामले में हस्तक्षेप किया। तिब्बत पर चीनी कब्जा होने के बाद तिब्बती धर्मगुरु भारत में रह रहे हैं। चीन नहीं चाहता है कि दलाई को भारत शरण दे। चीन को सदैव इस बात पर आपत्ति रही है कि भारत का दलाई लामा का समर्थन करता है। यह भी दोनों देशों के में तो विवाद का एक कारण है। तो यह भी बहुत महत्वपूर्ण कारण है कि चीन नहीं चाहता कि भारत में दलाई लामा रहें। आगे देखते हैं, चीन का पाकिस्तान को हथियारों की आपूर्ति करना, इस पर हमेशा भारत ने आपत्ति जताई है कि चीन जो है वो हमेशा पाकिस्तान को हथियार देता है, उनको फाइटर जेट देता है। आज भी वो स्थिति बनी हुई है कि चीन ने कई तरह के लड़ाकू विमान और कई तरह के परमाणु जब हथियारों बना रहा था उसमें उसके सहयोग किया। तो इस पर भारत और चीन के बीच में हमेशा एक तरह का गतिरोध बना रहता है। और ऐसा भारत कहता है कि जो आतंकी गतिविधियां पाकिस्तान हमारे खिलाफ यूज कर रहा है उसमें चाइना चाइना के हथियार उसमें सहयोग कर रहे हैं। भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण, अब चीन ने भारत का, जब भारत ने परमाणु परीक्षण किया उससे चीन बहुत खफा हुआ कि भाई आप कैसे परमाणु हथियार उठा सकते हैं, हम आपको इसकी आज्ञा नहीं देते हैं। और सारे देश लगे हुए थे भारत को रोकने के लिए। लेकिन उसके बाद जो है अंठानवे में जब भारत ने परमाणु परीक्षण किया तो चीन को काफी विरोध किया और स्वयं परमाणु अस्त्र शस्त्र रखता है, तो वो खुद तो परमाणु शस्त्र रख रहा है लेकिन भारत का उसने विरोध किया। चीन द्वारा सीमा पर बस्तियां बनाने का फैसला, आज भी अभी रिसेंटली आप देखिए अरुणाचल प्रदेश के आसपास में जो जो बॉर्डर एरिया है जहां पर भारत को आपत्ति है वहां पर छोटे छोटे बस्ती बनाएगा, गांव बनाएगा। इससे भारत और चीन के बीच में क्या होता है, हमेशा एकदम तनाव बना रहता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना है, जो चीन और भारत के बीच में गतिरोध का कारण है। अब आते हैं कि भारत चीन के मतभेद दूर करने के क्या इंपॉर्टेंट है, कुछ इन सुझावों को भी देख लेते हैं। अब देखिए इसको मतभेद दूर करने के कुछ उपाय में है। पहला, सांस्कृतिक संबंधों का निर्माण, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक इंपॉर्टेंट वर्ड फॉरेन डिप्लोमेसी में यूज होता है बच्चों, वो है सॉफ्ट पावर।
ठीक है, सॉफ्ट पावर, ये भी क्या है, विदेशी संबंध में ना एक बहुत महत्वपूर्ण वर्ड है जो यूज किया जाता है। जब किसी देश की संस्कृति या देश के जो त्योहार हैं या देश की का जो की जो परंपराएं हैं या कला है, इसके माध्यम से जब किसी दूसरे देश पर प्रभाव बनाने की कोशिश की जाती है तो उसको सॉफ्ट पावर कहा जाता है। तो अगर सॉफ्ट पावर का विकास दोनों के बीच में ठीक हो, यानी चीन और भारत दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक संबंध में सुदृढ़ता है, भाषा और साहित्य का आदान प्रदान हो, एक दूसरे के देश में लोग भाषा और साहित्य का अध्ययन करें। जब पंचशील समझौता हुआ था तो हिंदी चीनी भाई भाई का नारा लगता था। इस तरह से माहौल बनाने की जरूरत है तो दोनों देशों में विश्वास बढ़ेगा। नेताओं का आवागमन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि राष्ट्रपति आए थे शी जिनपिंग, जो अहमदाबाद में झूला झूल रहे थे, प्रधानमंत्री भी एक बार गए थे। तो नेताओं के आवागमन से थोड़ी टेंशन रिलैक्स होती है और थोड़ा सा जो मुद्दे हैं जिस तरह अभी रिसेंटली चल रहे थे डोकलाम और इस तरह के मुद्दे, ये थोड़े डाइल्यूट होते हैं, ठीक है, गलवान घाटी जैसे। व्यापारिक संबंध, ये देखो ये एक ऐसी चीज है ना भारत चीन के बीच में जो अभी भी युद्धों को रोके हुए है, क्योंकि व्यापारिक निर्भरता दोनों की एक दूसरे पर बहुत ज्यादा है। भारत के मार्केट में आप देखिए चाइनीज मोबाइल, चाइनीज लड़ियां, चाइनीज माल बिल्कुल बम्बार्डेड है। तो चाइना भी जानता है कि भारत कितना बड़ा मार्केट है उनके लिए। दूसरा, भारत की भी स्थिति वही है, भारत भी का बहुत सारा ऐसा चीज है जो स्टेक पे लगा हुआ है चीन के व्यापार के साथ। भारत की जो मांग है कई चीजों की वही पूरी नहीं हो पाएगी अगर अचानक इंपोर्ट भी रोक दिया जाए तो। तो इसलिए जो कंप्यूटर हुए इनके या जो तकनीकी चीजें हैं इनका आदान प्रदान चीन और दोनों के देशों में और ठीक से किया जाना चाहिए और इसका बढ़ावा देना चाहिए ताकि रिश्ते ठीक बने रहे, ठीक है। तो एक तो ये सुझाव हो सकता है। आतंकवाद पर संयुक्त दबाव, दोनों मिलकर क्या करें, टेररिज्म जैसे मुद्दे पर एक हो जाए। अच्छा, एक आपको यह भी पता है कि दोनों के मध्य में एक और बहुत बड़ी खाई का होता है, वो है सुरक्षा परिषद में, जो यूएनओ की सुरक्षा परिषद है, सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता, भारत की भारत की क्या हो, यानी जो जो सिक्योरिटी काउंसिल काउंसिल है यूएनओ की, इसमें भारत की स्थायी सदस्यता। अब भारत चाहता है कि वो यूएनओ के सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबर बन जाए, चीन हमेशा उसको रोकता है। और कई बार आतंकवादी किसी टेररिज्म को इंटरनेशनल आतंकवादी घोषित करने में या आतंकवादी संगठन घोषित करवाने में जो भारत की भूमिका रहती है उसमें चीन सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबर होने के कारण रोकता है या वीटो करता है। तो ऐसे मुद्दों पर भी दोनों को एक राय बनानी चाहिए। इसके अलावा पर्यावरण सुरक्षा और समस्या का समाधान भी मिलकर करना चाहिए। भारत और चीन दोनों देश है जो ऐसे हैं जो दुनिया में कार्बन उत्सर्जक बहुत बड़े ज्यादा है। हालांकि चीन का भारत से बहुत ऊपर रैंक है, लेकिन फिर भी दोनों देश क्या है, विकासशील देश हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, नई इंडस्ट्रीज चला रहे हैं। तो जो जो कार्बन एमिशन है, ठीक है ना, दोनों देशों का जो कार्बन एमिशन है यानी कार्बन उत्सर्जन है, ये काफी हाई है दोनों देशों का, है ना। तो इस केस में फिर क्या हो जाता है, प्रदूषण फैलाने वाली समस्याओं को दूर करने में दोनों देशों को एक साथ आना चाहिए, एक कोऑपरेशन दिखानी चाहिए, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है जो ध्यान में रखने की जरूरत है।
विभिन्न क्षेत्रों में मैत्रीपूर्ण वातावरण तैयार करना, जैसे कि किस तरह के वातावरण हो सकते हैं, जैसे नैतिक समर्थन बढ़ाकर एक दूसरे को मोरल सपोर्ट करें, मुक्त व्यापार नीति, फ्री ट्रेड, जो वैश्वीकरण या कि ग्लोबलाइजेशन है इसको प्रमोट करें, उदारीकरण यानी लिबरलाइजेशन, यानी जो भी आ, एक दूसरे के प्रति जो कठोरता है व्यापार के संबंधों में भी, या जो भी नए ऐसे कानून बनाए गए हैं जो दोनों के व्यापार को कठोर बना रहे हैं उसको लिबरलाइज करें, संचार साधन यानी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को बढ़ाएं, ठीक है, और एक दूसरे के लिए मैत्रीपूर्ण वातावरण बनाएं। निष्कर्ष में हम कह सकते हैं कि परस्पर सहयोग यानी कोऑपरेशन जो है ये डायलॉग के थ्रू, बातचीत के थ्रू दोनों देश ठीक कर सकते हैं और जो मनमुटाव की स्थिति बन रही है वो समाप्त की जा सकती है। संघर्ष से व्यवस्था को कभी भी गति नहीं मिलती, सहयोग से विकास होता है और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सम्मान बढ़ता है। ये बिल्कुल ध्यान रखकर दोनों देशों को काम करना चाहिए। और जो खास करके जो आज के सीमा विवाद हैं या साउथ चाइना सी में जो चीन की स्थिति है या संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की जो परमानेंट मेंबरशिप की बात है, इन सब मुद्दों पर भारत चीन को बैठकर ठीक से बात करनी चाहिए। व्यापार का परस्पर जो है सबसे उसमें सेंटर में ट्रेड है दोनों देशों के बीच में, ये भी ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। ये सबको पता है कि दुनिया के दो सबसे बड़े पॉपुलेटेड कंट्रीज भारत चीन है, आसपास के पड़ोसी भी हैं, तो इस चीजों का ध्यान रखना होगा। अब कुछ छोटे प्रश्न हैं कि यूरोपीय आर्थिक समुदाय की कार्य पद्धति को समझाइए। अब देखिए यूरोपीय आर्थिक समुदाय जो ईईसी है वो किस तरह काम करती है, तो रोम की संधि अनुच्छेद तीन में यूरोपीय आर्थिक समुदाय की कार्य पद्धति का वर्णन किया गया है। सदस्य देशों के मध्य वस्तुओं के आयात और निर्यात से तटकर शुल्क यानी जो कस्टम ड्यूटीज होती है, ये सारे प्रतिबंधों को समाप्त किया जाएगा। यानी जो भी देश एक दूसरे से ट्रेड करेंगे उसमें कोई शुल्क नहीं लगाया जाएगा। जो गैर सदस्य राष्ट्र हैं, जो उसके मेंबर नहीं है, उनके प्रति एक सामान्य तटकर एक एक शुल्क लिया जाएगा। यानी अगर कोई दूसरे राष्ट्र के लोग इन मेंबर कंट्रीज से ट्रेड करते हैं तो एक ही टैक्स उनसे लिया जाएगा। सदस्य देशों के अंतर्गत व्यक्ति, सेवा और पूंजी की गतिशीलता संबंधी कठिनाइयों को समाप्त किया जाएगा। यही सारी चीजें यूरोपियन यूनियन में भी आगे शामिल हैं, जिसमें सत्ताईस देश हैं। ठीक है, चलिए महत्वपूर्ण बात, एक सामान्य कृषि नीति यानी फार्मिंग की नीति, एक सामान्य यातायात की नीति, फ्री लोगों का आना जाना लगा रहता है, फ्री मूवमेंट रहता है, कोई मूवमेंट में कमी नहीं रहती है ना, यानी कि वीजा पासपोर्ट वाली ज्यादा कठिनाइयां नहीं रहती हैं। उन सभी व्यवस्थाओं को अपनाना जिनके द्वारा सदस्य राष्ट्रों की आर्थिक नीतियों में समन्वय बना रहे, ठीक है। खास करके जो इकोनॉमिक कोऑपरेशन सभी देशों के बीच में है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है इन सब राष्ट्रों में, है ना। एक दूसरे के साथ वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन बना के चलते हैं, जो आर्थिक तौर पर कोई बाधा ना उत्पन्न हो ट्रेड करने में, ये सारी चीजें इसमें ध्यान में रखी जाती हैं, ठीक है। आसियान के कार्य एवं भूमिका को स्पष्ट करिए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आसियान कैसे काम करता है। तो आसियान संगठन के कार्य एवं भूमिका जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये निम्नलिखित है। आसियान का कार्यक्षेत्र काफी व्यापक है, वह समस्त राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और तकनीकी क्षेत्रों में कार्यरत है। ये ध्यान रखिए कि ये मल्टी डायमेंशनल जो है कोऑपरेशन है, सांस्कृतिक रूप से भी, आर्थिक रूप से भी, सामाजिक रूप से भी, तकनीकी रूप से भी, टेक्नोलॉजी के रूप पर भी, ये सब एक साथ मिलकर काम करते हैं। सदस्य राष्ट्र कितने हैं? जो दस हैं।
अन्य सदस्य राष्ट्रों के मध्य उत्पन्न समस्याओं को अपनी व्यक्तिगत कार्यप्रणाली के माध्यम से सुलझाता है। काफी कोऑपरेशन है। सचिवालय जो मतलब उनका ऑफिशियल जो प्लेटफॉर्म है, उस स्तर पर प्रत्येक विभाग की गतिविधियों के लिए एक एक स्थायी समिति का गठन किया गया है। जितने विभाग यानी जितने तरह के ये समस्याएं हैं उन सबको डील करने के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट्स बनाए गए हैं। इसमें आसियान देशों में आपसी निर्यात और आयात, उनके सीमित बाजार का विस्तार और विदेशी मुद्रा की बचत होती है ना, तो इसलिए उनका इंपोर्ट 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 एक्सपोर्ट जो है, इनका फॉरेन ट्रेड जो है ठीक से बना रहता है और फॉरेन करेंसी भी वो बचा पाते हैं क्योंकि एक जैसा सहयोग करके वो काम करते हैं। तो आसियान का ये इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको ध्यान रखना है। अच्छा, सामाजिक एवं सांस्कृतिक गतिविधियों के अंतर्गत अनेक परियोजनाएं बनाई गई हैं, यानी सोशल रूप से, कल्चरल रूप से कई पॉलिसीज चलती हैं और इनका उद्देश्य जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन कार्यक्रमों को प्रोत्साहन करना। ये शुरू से चलता हुआ आ रहा है कि मैंने पॉपुलेशन कंट्रोल रखें, फैमिली प्लानिंग चले, है ना, जो छोटे छोटे किन किन चीजों पे वो काम करते हैं। आ, समाज कल्याण, संचार यानी कम्युनिकेशन, टूरिज्म कार्यक्रम, ये इनका आदान प्रदान आसियानटा संगठन भी स्थापित किया इन्होंने, है ना। संचार पर्यटन इनके लिए इन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण बनाया है संगठन आसियानटा, ठीक है ना। इसमें टूरिज्म वगैरह को प्रमोट ये करते हैं। ये आसियानटा आसियान से संबंधित ध्यान रखिएगा। सदस्य राष्ट्रों को बिना वीजा के सदस्य देशों में आने जाने की सुविधा प्रदान की गई, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। यानी एक एक कह सकते हैं ना कॉमन देश बनाने जैसी स्थिति है कि बिना वीजा के आप आ जा सकते हैं। आसियान ने खाद्य सामग्री के उत्पादन में प्राथमिकता देते हुए किसानों को तकनीकी शिक्षा देने के कदम उठाए हैं। मुख्य निर्यातों के लिए संयुक्त एवं मुक्त व्यापार का लक्ष्य रखा गया है। इनमें तेल, सीमेंट, रसायन, उर्वरक, प्लास्टिक तथा रबड़ का सामान शामिल है। देखिए, पड़ोसी देश जब एक साथ मिलकर चल रहे हैं तो कितनी चीजों में कोऑपरेशन अपना बढ़ा पा रहे हैं। ये इसी के मुकाबले अगर आप सार्क को रखिए तो सार्क एक फेल्ड कम, मतलब पूरी तरह सफल नहीं माना जाएगा, क्योंकि भारत पाकिस्तान के उसमें रिश्ते सामने आते हैं, नेपाल कई बार समस्या है। तो ये जो आसियान है, इन देशों ने एक साथ मिलकर इतने क्षेत्रों में अपने कोऑपरेशन को बढ़ाया है। आसियान संधि दो समझौते के अनुसार 2020 तक मुक्त व्यापार क्षेत्र स्थापित करने का संकल्प लिया गया। साथ ही आसियान समुदाय बनाने की प्रतिबद्धता का संकल्प लिया गया। तो 2020 तक का इनका विजन था, अब तो उसको क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन इस तरह के लॉन्ग टर्म विजन भी आसियान बनाती है, ये उसकी कार्य पद्धति है। फिर से बता देता हूं कि इसके 10 सदस्य हैं, ठीक है। 1967 में यह बनाया गया, 1967, जकार्ता में इसका मुख्यालय है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलो, भारत इसका क्या है, केवल क्या है, एक तरह से वार्ता साझेदार है, वार्ता साझेदार जिसको डायलॉग पार्टनर कहते हैं। ये हमेशा ध्यान रखिए कि India is not a member of ASEAN. ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में कई बार पूछा जाता है कि क्या इंडिया आसियान का मेंबर है, तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि not a member of ASEAN, ठीक है, not a member of आसियान। चलो, इंडिया सार्क का मेंबर है, तो ये ध्यान रखिएगा आसियान से संबंधित, ठीक है। आई होप कि इसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आसियान के संगठन कैसा है। ये तो आपने कार्य पद्धति देखी, तो आसियान में एक तो सचिवालय जिसको सेक्रेटेरिएट कहते हैं, मेन ऑफिस। आसियान का केंद्रीय सचिवालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में स्थित है। देखिए ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में मैंने इनको शामिल किया है, इसके दो लक्ष्य हैं। एक तो ये कि इनसे संबंधित किसी भी पॉइंट, क्योंकि देखो सत्ता के वैकल्पिक केंद्र में आसियान पर बात होगी, थोड़ी बहुत सार्क पे बात होगी, चीन पर बात होगी, तो इनके ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, इनके काम करने की पद्धति और आगे के एग्जामिनेशंस के लिए भी आप अच्छे से तैयार हो जाए, इसलिए मैंने इसको डिटेल चीजों को रखा है। तो इनका केंद्रीय सचिवालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। इसके साथ ही प्रत्येक सदस्य राष्ट्र में इसका क्षेत्रीय सचिवालय भी स्थापित किया गया है। हर देश में एक रीजनल सेंटर भी है। ये सचिवालय अपने क्षेत्र में संपन्न शिखर सम्मेलन में लिए गए निर्णय को जनता को अवगत कराते हुए इसके क्रियान्वयन में सरकार की सहायता करते हैं। सचिवालय के महासचिव का पद सदस्य राष्ट्रों के प्रति दो वर्षों में एक देश को दिया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि हर दो साल पे एक देश को उसका हेड बना दिया जाता है सचिवालय का, और हर देश में भी एक छोटा छोटा सचिवालय बनाया गया है, छोटे छोटे ऑफिस बनाए गए हैं, जो जो भी समझौता होता है वो लागू करवाते हैं। महासचिव जो होता है, मतलब हेड जो होता है, इसका जनरल सेक्रेटरी जो सचिवालय का होता है, इसका कार्य सदस्य राष्ट्रों के बीच समन्वय स्थापित करते हुए आर्थिक सामाजिक विकास से संबंधित कार्यों को संपादित करने और उनमें उत्पन्न समस्याओं का उपाय सुझाया है। शिखर सम्मेलन में लिए गए निर्णयों को कार्यान्वित करने की जिम्मेदारी भी महासचिव की होती है। तो ये इंपॉर्टेंट है जिसको आपको ध्यान रखना है। अब देखिए इसका एक शिखर सम्मेलन जो इंपॉर्टेंट है, हर बार ये क्या करते हैं, एक बैठक करते हैं, सम्मेलन करते हैं। शिखर सम्मेलन आवश्यकता अनुसार प्रतिवर्ष या दो वर्ष में बुलाया जाता है। प्रथम शिखर सम्मेलन बहुत महत्वपूर्ण उन्नीस सौ छिहत्तर, दूसरा सतहत्तर, फिर एक दशक बाद सतासी, इस तरह करते करते दसवां दो हज़ार चार में संपन्न हुआ और चलता ही रहता है। इन सम्मेलनों में मध्य काफी अंतराल रहने के कारण आसियान देशों के विभिन्न मंत्रियों की बैठक प्रतिवर्ष होती रहती है। सम्मेलनों में तो गैप रहता है, लेकिन इनके मिनिस्टर्स मिलते रहते हैं और अगले शिखर सम्मेलन के लिए एक सूची बनाते रहते हैं कि आगे जब हम मिलेंगे तो क्या करेंगे। तो एक सचिवालय लेवल पे काम होता है, दूसरा इनका शिखर सम्मेलन होता रहता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है आसियान में भारत की सक्रियता पर प्रकाश डालिए। बड़ा इंपॉर्टेंट है कि भारत आसियान का क्या संबंध है और आसियान में भारत का रोल क्या है। अब देखिए भारत साउथ एशियन देश है, ASEAN association of South East Asian देश है, लेकिन ज्यादा दूरी नहीं है भारत से। तो भारत एक तो इनका साझेदार वार्ताकार है, साझा वार्ताकार यानी डायलॉग पार्टनर है। और देखते हैं भारत में भारत आसियान संबंध भारत की विदेश नीति का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है, है ना। और जो हमने लुक ईस्ट वाली यानी एक्ट ईस्ट और लुक ईस्ट वाली जो नीति अपनाई थी उसमें आसियान से संबंध मजबूत करने पर बहुत इंपॉर्टेंट दिया गया था। लगभग एक दशक पूर्व भारत की विदेश नीति में पूर्वानुमुखी नीति यानी पूरब की तरफ देखो वाली नीति आई, उसका ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखिएगा। इसका अनुगमन किया गया। 1990 के बाद वैश्वीकरण और उदारीकरण के प्रभाव में क्षेत्रीय आर्थिक गठबंधन की आवश्यकता ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत का आसियान देशों के साथ 45% बाहरी व्यापार था, ध्यान रखिए। अतः भारत ने इस संगठन से अधिक गहरा संबंध बनाने हेतु प्रयास किया। तो भारत ऑलरेडी बहुत बड़ा व्यापार इन देशों के साथ कर रहा था, तो और इसको मजबूत करने का प्रयास किया। उन्नीस सौ बानवे में भारत को आसियान में सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर माना गया। क्या माना गया? पहले सेक्टोरल यानी एक सेक्टर का डायलॉग, सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर, ठीक है, इसको माना गया, इसका दर्जा दिया गया, जिसका उद्देश्य आसियान देशों के साथ भारत के व्यापारिक रिश्तों को बढ़ाना था। ठीक है, भारत ने अपना पक्ष रखने और अधिक आर्थिक सहयोग बढ़ाने का अवसर प्रदान करना था। भारत के आसियान देशों को व्यापार में कुछ सुविधाएं प्रदान करना शुरू किया, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जब जाहिर सी बात है दोनों में समझौता होगा तो भारत ने भी कुछ ट्रेड करने में समझौता, कुछ सहूलियत प्रदान करने की कोशिश की और आसियान ने भी भारत के साथ जो व्यापार है उसको सुगम बनाने का प्रयास किया। तो भारत और आसियान में व्यापार संबंधी बहुत सारी सुविधाएं और एक दूसरे से एक्सचेंजेस हुए हैं। शीघ्र ही उन्नीस सौ पंचानवे में इसे पूर्ण संवाद सहभागी बना गया। पहले सेक्टोरल दिया गया था, बाद में पूरी तरह से संवाद सहभागी बना दिया गया कि ठीक है फुल डायलॉग पार्टनर भारत रहेगा। पहले फुल डायलॉग नहीं था। और उन्नीस सौ छियानवे में आसियान क्षेत्रीय फोरम की सदस्यता प्राप्त हो गई। अब आसियान का एक और ग्रुप होता है, वो होता है regional forum, ASEAN regional forum, ठीक है, ये अलग अलग रीजन्स के लिए बनाया गया है, तो इसको आसियान क्षेत्रीय फोरम कहते हैं। भारत को उसकी सदस्यता भी उन्नीस सौ छियानवे में दे दी गई। नवंबर 2002 में भारत को कंबोडिया में आयोजित शिखर सम्मेलन में शामिल होने का आमंत्रण मिला। इस सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ चीन और जापान के प्रधानमंत्री भी शामिल हुए। चीन को भी ये पार्टनरशिप है उसके साथ, डायलॉग पार्टनर। इस सम्मेलन में भारत ने कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, वियतनाम को व्यापार में छूट देने की घोषणा की और साझी विमान सेवा की प्रारंभ करने की भी पेशकश किया। तो जब भारत उसमें 2002 में शामिल हुआ उनके शिखर सम्मेलन में, और इस शिखर सम्मेलन में जो कंबोडिया में आयोजित था, तो फिर भारत ने क्या किया, भारत ने यह बोला कि ठीक है हम आसियान के देशों को कुछ छूट प्रोवाइड करेंगे व्यापार में और इनके साथ एक विमान सेवा भी शुरू करेंगे। इसी सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद से संघर्ष के घोषणा पत्र भी हस्ताक्षर किए गए कि भाई इंटरनेशनल टेररिज्म पर हम एक साथ मिलकर लड़ाई लड़ेंगे। ठीक है, 2040 तक चीन सबसे बड़ा आर्थिक शक्ति बन जाएगा, स्पष्ट करिए, बड़ा महत्वपूर्ण बात है। देखिए सत्ता के वैकल्पिक केंद्र जब हम पढ़ रहे थे तो उसमें चीन के उदय की बात हमने बहुत की थी। तो ऐसा क्या है कि चीन एक बड़ी शक्ति बनकर उभरेगा? एक तो चीन ने पोस्ट माओ यानी कि माओवाद के बाद उत्तर माओ काल में खुले बाजार की नीति अपनाई, फिर धीरे धीरे अपनी अर्थव्यवस्था को उन्होंने इंडस्ट्रियलाइज किया, बाहरी विदेश निवेशी को आने दिया और बहुत आगे बढ़े, आगे भी फिर वो बढ़ते ही जा रहे हैं। ये स्थिति देखने को मिल रही है। 2040 तक चीन सबसे बड़ा आर्थिक शक्ति के रूप में उभर जाएगा, जिसके निम्न कारण है। 1978 के बाद पोस्ट माओ काल, माओ काल के बाद जारी चीन की आर्थिक सफलता को एक महाशक्ति के रूप में इसके उभरने के साथ जोड़कर देखा जाता है। अभी मैंने आपसे बताया कि अठहत्तर के बाद ही लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। आर्थिक सुधारों की शुरुआत करने के बाद से चीन सबसे ज्यादा तेजी से आर्थिक वृद्धि कर रहा है और माना जाता है कि इस रफ्तार के चलते 2040 तक वो दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बन जाएगा। हालांकि भारत ने भी उसको पछाड़ा है इकोनॉमिक ग्रोथ करने के रेट में, लेकिन अर्थव्यवस्था भी भारत उससे पीछे है, वो बहुत बड़ी है। ठीक है, तो एक तो ये इंपॉर्टेंट है कि तेजी से वो ग्रोथ कर रहा है। कृषि के निजीकरण के कारण कृषि उत्पादों तथा ग्रामीण आय में उल्लेखनीय बढ़ोतरी हुई है। पहले क्या हुआ, आपको याद होगा कि जब आ, आ, इन्होंने अपने आर्थिक सुधार शुरू किए उससे पहले माओ काल में क्या चल रहा था, कम्यून सिस्टम चल रहा था। ठीक है, कम्यून सिस्टम, और इसमें एक ग्रेट फॉरवर्ड लीप चल रही थी, ग्रेट लीप फॉरवर्ड। उसमें क्या हो रहा था कि किसी भी कृषकों को उनकी जमीनें प्राइवेट हाथों में नहीं दी जा रही थी, सभी कृषि जमीनों को एक साथ इकट्ठा किया जा रहा था, इकट्ठा करके थोड़े थोड़े में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जा रहा था कि ठीक है ये इकट्ठा कर दिया गया, बांट दिया गया है, अब आप क्या करिए, इसमें मिलजुल के खेती करिए। लेकिन बाद में फिर कृषि का निजीकरण किया गया और ग्रामीण अर्थव्यवस्था इससे तेजी से बढ़ी, और ग्रामीण अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ी तो फिर क्या हुआ, कृषि और उद्योगों की तादाद में तेजी से बढ़ोतरी हुई, व्यापार के नए कानून और विशेष आर्थिक क्षेत्र जिसको क्या कहते हैं, एस ई जेड, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको कहते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन। ये क्या होता है, इसका कॉपी भारत ने भी 2005 के बाद करना शुरू किया। इसमें क्या होता है कि कुछ एरिया को हम क्या करते हैं, एक उसको अलग छांट देते हैं। उसमें ये कहते हैं कि भाई इस एरिया में जितना भी प्रोडक्शन होगा वो सब बाहर एक्सपोर्ट किया जाएगा, यानी एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है, और जो भी एक्सपोर्ट करेगा उसको विशेष तरह से सरकार पैकेज देगी, टैक्स में छूट देगी, प्रोडक्शन कराने में मदद करेगी। तो स्पेशल, ये जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन वाला कंसेप्ट इन्होंने अपनाया था, इससे क्या हुआ कि जो निर्माण है और विदेश व्यापार है उसमें बहुत ज्यादा वृद्धि देखी गई। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज देखा, देखने के लिए हमको मिलती है। ठीक है, चीन विश्व में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई जिसको कहते हैं, एफडीआई के लिए सबसे बड़ा आकर्षक देश बनकर उभरा, क्योंकि उसने अलाउ किया कि ठीक है बाहर से आके आप, आप यहां पे पैसा लगाइए। पॉपुलेशन ज्यादा थी ही, मार्केट बड़ी थी ही, और भारत ने तो ऐसा कुछ अलाउ किया नहीं था, तो बाहर से बहुत लोगों ने आकर उसमें पैसा लगाया। चीन के पास विदेशी मुद्रा का अब विशाल भंडार है और इसके दम पर चीन दूसरे देशों में निवेश कर रहा है। चीन सन 2001 में विश्व व्यापार संगठन में शामिल हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट इसमें देखा गया। जो विश्व व्यापार संगठन उन्नीस सौ पंचानवे में बना था, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे में बना था, उससे पहले ये गैट था 1948 से, general agreement on trade and tariff जो चलता आ रहा था, और उन्नीस सौ पंचानवे में इसने डब्ल्यूटीओ की शक्ल ली थी। इसमें करीब एक सौ बासठ तिरसठ देश हैं, ठीक है ना। तो ये डब्ल्यूटीओ जो है उसका मेंबर भी चीन बन गया। इस तरह दूसरे देशों के लिए अपनी अर्थव्यवस्था खोलने की दिशा में चीन ने एक और कदम बढ़ाया। जब वो डब्ल्यूटीओ का मेंबर बन गया तो फिर जो राष्ट्र से डब्ल्यूटीओ के मेंबर थे उनके साथ इसका ट्रेड और तेजी से बढ़ा और ट्रेड आसानी से होने लगा और इसकी अर्थव्यवस्था और बढ़ती गई, ट्रेड में और ये क्या करता गया और विकास करता गया और आगे बढ़ता गया। ठीक है, आगे देखते हैं। आज क्षेत्रीय और वैश्विक स्तर पर चीन एक ऐसी जबरदस्त आर्थिक और शक्ति बनकर उभरा है कि सभी देश उसका लोहा मानते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। चीन की अर्थव्यवस्था का बाहरी दुनिया के जुड़ाव ने अब यह स्थिति बना दी है कि जापान, अमेरिका, आसियान, रूस सभी व्यापार के लिए चीन से बाकी विवादों को भुला चुके हैं। ठीक है, यह बात सही है कि कई सारे विवाद अभी भी हैं, लेकिन व्यापार की दृष्टि से वो उसको अलग नहीं कर पाते हैं, क्योंकि बहुत सी चीजें वहां प्रोड्यूस हो रही हैं। उन चीजों की भारत को ही दे लीजिए ना, भारत में गलवान घाटी की स्थिति बनी, चुम्बी वैली की स्थिति बनी, अरुणाचल कितने युद्ध हुए, लेकिन हमारी निर्भरता व्यापार के लिए चीन पर इतनी है कि हम उसको अलग थलग नहीं कर पाते। हम बोल नहीं पाते कि चीन के साथ हम कोई आ, आ, जिस तरह हमने पाकिस्तान को बोल दिया कि मोस्ट फेवर्ड नेशन नहीं रहेगा, हम व्यापार नहीं करेंगे, चीन के साथ ऐसा नहीं बोल पाते हैं। बाकी देश भी ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। दूसरा, चीन ने क्या किया है, बहुत सारे छोटे छोटे देशों को आर्थिक सहायता प्रदान करके वहां के संसाधनों पर अपना कब्जा भी करना धीरे धीरे शुरू किया है।
जो लैटिन अमेरिका है, यानी कि मैक्सिको और उसके नीचे जितने देश हैं, जैसे अर्जेंटीना, उरुग्वे, पराग्वे, सूरीनाम, ठीक है ना, ये बोलिविया, ब्राजील, ये सारे देश अफ्रीका में निवेश और मदद की है। इसकी नीतियां बताती हैं कि विकासशील देशों के मामले में चीन एक विश्व शक्ति के रूप में उभरता जा रहा है। एशिया में आप देख लीजिए, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, इन सभी देशों को पैसा, पाकिस्तान सभी देशों को पैसा दे रहा है, भूटान को कभी कभी, चीन को, माफ कीजिए नेपाल को, इन देशों को पैसा देकर संसाधनों पर कब्जा करता है। वहां के हवाई अड्डे, एयरपोर्ट्स या सी पोर्ट्स को विकसित करने के नाम पर उन चीजों पर करता है। पाकिस्तान में देख लीजिए ग्वादर पोर्ट के आसपास। इसके अलावा आप चले जाइए अफ्रीका के देश, तो वहां क्या करता है, ज्यादा से ज्यादा पैसा देकर वहां विकासशील देशों को मदद करके और वहां अपनी पैठ बनाने का प्रयास हमेशा करता है, ताकि हम यहाँ पर एक अपने प्रभुत्व को बनाए रखेंगे और यहाँ पे जब जरूरत पड़ेगी तो यहाँ के देशों के संसाधनों का, जमीनों का इस्तेमाल करते रहेंगे। तो एक विश्व शक्ति बनकर उतरा है। अंततः कहा जा सकता है कि चीन की विकास दर अगर इसी तरह रही तो 2040 तक वो पूरी दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बन सकता है, इसमें कहीं संदेह नहीं है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो अमेरिका, अच्छा अमेरिका क्या है, अमेरिका के साथ इसका हमेशा एक तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है और अमेरिका को चैलेंज जो सोवियत संघ अपने जमाने में करता था, वो महाशक्ति का जो गैप बना हुआ था वो वैकल्पिक केंद्र रूप में चाइना बनकर उभरा है, उसको टक्कर दे रहा है। तो ये हमेशा स्थिति देखने के लिए मिलती है। साउथ चाइना सी के आसपास हमेशा दोनों की घेराबंदी बनी रहती है और भी मुद्दों पर चीन और अमेरिका में तनाव बना रहता है और वो उसको चुनौती आर्थिक और हर तरह से सामरिक तरीके से भी दे रहा है। ठीक है, अब कुछ छोटे छोटे और प्रश्न हैं जिनको देखते हैं। अब यूरोपीय संघ का एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दीर्घ उत्तरी में है, यूरोपीय संघ के अंगों को विस्तृत रूप से समझाइए। अब थोड़ा यूरोपीय संघ का जो स्ट्रक्चर देख लेते हैं। इसमें एक आयोग होता है, यह यूनियन की कार्यकारी संस्था है, एग्जीक्यूटिव जिसको कहते हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी इसको कह लीजिए। ये जो आयोग है ये उसको लागू करवाता है हर चीज के। इसके 28 सदस्य और अब तो 27 कह लीजिए क्योंकि ब्रिटेन चला गया। इसके 27 सदस्य होते हैं, इसके सदस्य 5 वर्ष की अवधि के लिए चुने जाते हैं। ठीक है, अच्छा परिषद देख लीजिए, यूरोपीय संघ की नीति निर्धारक संस्था है, यानी कौन जो काउंसिल होती है इसकी, यूरोपियन यूनियन की, इसको परिषद को क्या बोलते हैं, काउंसिल। ये इसका पॉलिसी मेकिंग थिंक टैंक कह सकते हैं इसको, ठीक है, पॉलिसी मेकिंग का काम करती है या think tank of European Union. ठीक, तो यूरोपीय संघ की नीति निर्धारक संस्था यह आयोग के प्रस्तावों पर विचार करती है। ठीक है, जो भी ये आयोग प्रस्ताव देगा उस पर विचार करेगी कि होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, और सभी राष्ट्रों की आर्थिक नीतियों में समन्वय तथा संधियों को लागू करवाने के लिए उत्तरदायी है। यानी आप कह सकते हैं इलीट संस्था है परिषद काउंसिल। इसके अलावा इसका एक अपना संसद है जिसमें कितने 751 मेंबर्स होते हैं जो जनता के द्वारा 5 वर्ष के लिए चुने जाते हैं। इसे कोई विधायी शक्ति मतलब कानून बनाने की शक्ति प्राप्त नहीं है, लेकिन यह व्यवस्थापन में संशोधन कर सकती है, ये कुछ नीति बना के ला सकती है। इसकी कमिटीज होती हैं जो बारी बारी चीजों को एनालाइज करती हैं, क्या सही है क्या गलत है, यह इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे आप।
इसका अपना एक जुडिशियल सिस्टम है, न्यायालय है। तो इसका गठन 25 न्यायाधीशों और 8 एडवोकेट जनरलों से मिलकर होता है। यह सभी इकाइयों की वैधानिक जांच करता है, जितने भी इकाइयां हैं उसका लीगल तरीके से ठीक से काम हो रहा है कि नहीं। इसके अलावा जितनी भी पैक्ट या ट्रीटीज होंगी, ठीक है, उनकी व्याख्या करेगा। यानी मान लीजिए किसी देश से कोई ट्रीटी हुई मेंबर कंट्रीज में और बोलेगा नहीं इस ट्रीटी का मतलब ये हुआ, हमने तो ये कहा था, तो उसको इंटरप्रिटेट करेगा, बताएगा क्या सही है कैसे। जैसे भारत में सुप्रीम कोर्ट क्या है, इंटरप्रिटेटर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। संविधान के किसी भाग या अनुच्छेद को लेकर अगर कोई कंफ्यूजन होता है कि इसका मतलब ये हुआ कि ये हुआ, तो उसको खत्म करने का जो काम करता है वो कौन करता है, न्यायालय करती है। इसी तरह यहाँ यूरोपीय निवेश बैंक सबसे इंपॉर्टेंट है, यूरोपीय investment bank, European investment bank, ठीक है। तो क्या करती है, विभिन्न प्रोजेक्ट, बार बार मैं इसलिए लिखता हूं कि आपको चीजें याद रहें। विभिन्न प्रोजेक्टों को धन देकर समुदाय के हितों की रक्षा करके साझे बाजार को संतुलन विकास के लिए बैंक है कि वहां पे बैंकिंग या जो आर्थिक जो पूरा ताना बाना है, आर्थिक जो व्यवस्था है वो ठीक बनी रहे, यूरोपियन संघ में यूरोपियन निवेश बैंक इस पर काम करती है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चार पांच हेडिंग्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। क्या क्या, एक तो इसके अपने आयोग हैं, परिषद, यूरोपीय संसद, न्यायालय और यूरोपीय निवेश बैंक, ये पांच चीजें आपको यूरोपियन संघ से ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस थे स्टूडेंट्स जो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट के तौर पर आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने कोशिश की कि जो सारे पार्ट्स इस सत्ता के वैकल्पिक केंद्र से जुड़े थे वो एक जगह समराइज किए जाएं, एक जगह रखे जाएं, ताकि आपके आने वाले परीक्षाओं में वो क्या हो सके, काम आ सके। स्टूडेंट्स, magnetbrains.com की जो वेबसाइट है, जो India's number one hundred percent free online education platform है, इस वेबसाइट पर आकर आप अपनी पढ़ाई ठीक तरीके से कर सकते हैं। यहां पर आके आप CBSE या स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम पर सेलेक्ट करिए, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको ऑप्शंस दिख जाएगा राजनीति विज्ञान के दोनों बुक्स का, यानी कि समकालीन राजनीति और स्वतंत्र भारत में राजनीति, ये दो पार्ट्स आपको दिख जाएंगे। दोनों पार्ट्स में से किसी पे एक क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, अवनीश त्रिपाठी के नाम पर जाके, ठीक है, my name is Avnish Tripathi, Avnish Tripathi वाले कोर्स पे जाके आप पढ़ाई कर सकते हैं। क्या चीज, किसी भी चैप्टर को सेलेक्ट करके। जैसे अब ये चैप्टर हम पढ़ रहे थे सब, तो एक इसमें चैप्टर है, एक जो बुक का नाम है वो समकालीन विश्व राजनीति है, एक स्वतंत्र भारत में राजनीति है। इस तरह आप इसमें पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करके आप वीडियोस ओपन करके क्या क्या वहां पे देख सकते हैं, पूरे एनसीईआरटी पर आधारित पूरा जो सिलेबस है, इसके अलावा जो कंप्लीट रिवीजन है, सभी चैप्टर्स का एक एक करके आप समरी देख सकते हैं, एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस देख सकते हैं, पूरे चैप्टर का वीडियो देख सकते हैं, एक बार में सारा सॉल्यूशन देख सकते हैं और एमसीक्यूज देख सकते हैं। तो स्टेट बोर्ड के हिसाब से या CBSE बोर्ड के हिसाब से एनसीईआरटी आप पढ़ रहे हैं, पूरा फुल कोर्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है एनसीईआरटी के अनुसार, ठीक है। और हाँ, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल निःशुल्क है। और इस तरह आपका वीडियो यहाँ से प्ले करके आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण Magnet Brains Hindi आपके लिए प्लेटफॉर्म लेकर आया है, जिसमें आप कक्षा छह से कक्षा बारह तक के सारे important chapters free of cost पढ़ सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल मुफ्त पढ़ सकते हैं। करना है आपको क्या, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है, ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए और लेकर आते रहें, आपकी परीक्षा को और आसान बनाते रहें। चैप्टर को रिवाइज करते रहिए। नेक्स्ट Video में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे, बिल्कुल आपसे मिलते रहेंगे, लगातार वीडियोज आती रहेंगी। आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए, चैनल से जुड़े रहिए, और जो भी आपकी डिमांड इस सब इन चैप्टर या सब्जेक्ट से रिलेटेड है आप जरूर बताइए। उससे पहले आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए Magnet Brains Hindi को। ठीक है स्टूडेंट, तो अपना बहुत ध्यान रखिए, मिलते हैं अगले Video में। Take care, good bye.